आज हम आपको एक ऐसी अभिनेत्री के बारे में बताने वाले हैं, जिसे bollywood में जरूरत गर्ल के नाम से जाना गया। जरूरत गर्ल का मतलब होता था एक ऐसी लड़की जिससे किसी भी तरह के रोल करवाए जा सकते हैं। और दोस्तों, इस अभिनेत्री को bollywood में इसलिए लाया गया था ताकि ये सेमी न्यूड यानी कि आधे कपड़े या फिर छोटे छोटे कपड़े पहन के रोल कर सके। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सत्तर के दशक की सेंसेशन अभिनेत्री रीना रॉय के बारे में। रीना रॉय का जन्म 7 जनवरी 1957 को हुआ था। सत्तर के दशक की फेमस अभिनेत्री, जिन्हें बेहतरीन एक्टिंग और खूबसूरती के लिए पहचाना गया, जिन्हें लोगों ने खूब पसंद भी किया। उनकी ज़िंदगी हमेशा ही तकलीफों भरी रही है। रीना राय की ज़िंदगी में कई सारे दिलचस्प एवं दर्द भरे किस्से जुड़े हुए हैं। उनको ना तो कभी अपने पति से प्यार मिला, जिससे प्यार किया उसने भी उनको ठुकरा दिया। यहाँ तक कि अपनी गर्भ से जन्मी बेटी को पाने के लिए वो पूरे देश से लड़ गई। चलिए बताते हैं ये सारे किस्से इस वीडियो में। सारे लोग उन्हें रीना राय के नाम से जानते हैं, लेकिन उनका असली नाम था सायरा अली और वो माता पिता के तलाक के बाद ही रीना रॉय बन गई। दरअसल रीना की माँ हिंदू तथा उनके पिता मुस्लिम थे। उनकी माँ का नाम था शारदा राय और उनके पिता साकिब अली। इन दोनों के घर में चार बच्चे हुए। जब उनका तलाक हुआ तो रीना की माँ ने अपने चारों बच्चों का नाम और सरनेम बदल दिए। रीना को उनकी माँ ने नाम दिया रूपा राय, लेकिन फ़िल्मों में आने के बाद उनका नाम रीना राय हो गया। इस तरह से वो सायरा से बनी रूपा और रूपा से बनी रीना। पिता से तलाक के बाद रीना के घर की फाइनेंशियल कंडीशन इतनी खराब थी कि अपने फिल्मी करियर को शुरुआत करने से पहले उन्हें एक क्लब में डांसर तक बनना पड़ा। यही क्लब में जब वो डांस कर रही थी, तब जाने माने फिल्मकार बी आर इशारा की नज़र उन पर पड़ी। उन्होंने रीना को फिल्म का ऑफर दे दिया और इस बात के लिए रीना मान भी गई। बी आर इशारा उन्हें डेनी के साथ में आने वाली फिल्म नई दुनिया नए लोग से लॉन्च करना चाहते थे, लेकिन किसी वजह से वो फिल्म शुरू नहीं हो पाई। तब बी आर इशारा अपनी फिल्म जरूरत से सेमी न्यूड सीन करवाने के लिए एक नई हीरोइन की तलाश कर रहे थे। इस फिल्म के लिए उन्होंने रीना राय को साइन कर लिया। बी आर इशारा ये बात जानते थे कि रीना को पैसों की जरूरत है और वो इस तरह के सीन करने को राजी हो भी जाएगी। और रीना ने इस फिल्म में इतने अश्लील सीन दिए जिसको देख के बड़े पर्दे पर आग ही लग गई। और दोस्तों, बी आर इशारा की ये फिल्म जरूरत ब्लॉकबस्टर हिट हो गई। इस फिल्म के बाद से ही रीना राय को जरूरत गर्ल के नाम से जाना जाने लगा। फिल्म कालीचरण में शूटिंग के दौरान रीना राय अपने से 11 साल बड़े शत्रुघ्न सिन्हा को दिल दे बैठी। दोनों अधिकतर साथ में ही नजर आने लगे और उनकी नजदीकी पूरे शहर में और अखबारों में चर्चा का विषय बन गई। दोनों सात सालों तक रिलेशनशिप में रहे और सभी इस बात की उम्मीद कर रहे थे कि bollywood के ये लव बर्ड्स जल्दी ही शादी कर लेंगे, लेकिन अचानक खबर आई कि शत्रुघ्न सिन्हा ने पूनम से शादी कर ली। एक फ्लाइट में शत्रुघ्न सिन्हा को पूनम से पहली नज़र में ही प्यार हो गया था।
जिसके बाद इन दोनों ने शादी कर ली। रीना ने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि शत्रुघ्न उनके साथ में ऐसा करेंगे। इस खबर से रीना हिल गई, लेकिन शत्रुघ्न ने पूनम से शादी के बाद भी रीना से बात करना कभी बंद नहीं किया। शत्रुघ्न सिन्हा के पूनम से बच्चे भी हो चुके थे, उसके बावजूद भी वो रीना से बात करते थे और रीना को ये बात समझ में आ गई थी कि शत्रुघ्न सिर्फ उनका फायदा उठा रहे हैं, इसलिए खुद उन्होंने ही शत्रुघ्न से दूरी बना ली। थोड़े दिन बाद रीना की जिंदगी में प्यार ने फिर दस्तक दी। उन्हें पाकिस्तानी क्रिकेटर मोहसिन के साथ में देखा जाने लगा और थोड़े दिन बाद इन दोनों ने शादी भी कर ली। इस शादी से उनकी एक बेटी हुई जिसका नाम रखा सनम खान। ये वो दौर था जब रीना और मोहसिन अपने करियर की बुलंदी पर थे, लेकिन मोहसिन के प्रेम में रीना ने अपना करियर छोड़ के पाकिस्तान में रहना ठीक समझा। पाकिस्तान जाते ही रीना का इंडियन फिल्म इंडस्ट्री से करियर तो बर्बाद हो ही गया, लेकिन शादी के कुछ साल अच्छे गुजरने के बाद मोहसिन और उनके बीच में काफ़ी लड़ाइयाँ होने लगी, जिसके चलते उन्होंने सन 1990 में मोहसिन के साथ में तलाक ले लिया। रीना अपनी छोटी बच्ची सनम को लेके वापस इंडिया आना चाहती थी, लेकिन पाकिस्तानी कोर्ट द्वारा बच्ची की कस्टडी उसके पिता मोहसिन को दी गई। वहीं दूसरी तरफ रीना और मोहसिन की इस नाकामयाब शादी के चलते उनका फिल्मी करियर और इंडिया से उनका करियर पूरी तरह से बर्बाद हो चुका था। बुरी तरह से मुसीबतों में घिरने के बाद रीना को अपने पुराने दोस्त शत्रुघ्न सिन्हा की याद आई। उन्होंने शत्रुघ्न सिन्हा को ये बात बताई कि उनको उनकी बेटी की कस्टडी वापस चाहिए। उस वक्त शत्रुघ्न सिन्हा अटल सरकार में बड़ा रुतबा रखते थे, इसी कारण से उन्होंने मोहसिन खान से बात की। तब पता चला मोहसिन खान भी तीसरी शादी करने की तैयारी कर रहे हैं, इसीलिए उन्होंने बच्ची की कस्टडी वापस उसकी मां रीना राय को दे दी। रीना राय इंडिया वापस लौट आई। यहाँ पे मुंबई में वो अपनी माँ के साथ में रहने लगी। उनको आखिरी बार अभिषेक बच्चन और करीना कपूर की फिल्म रिफ्यूजी में देखा था। आपको रीना राय की कौन सी फिल्म है सबसे ज़्यादा पसंद? आप अपनी राय हमको कमेंट में ज़रूर बताएं।